नमस्कार साथ यह केसे वह आशा है बढ़िया और प्रसंद्वा के साथ वर्क शिट तेरा कख्छा चार से पांच प्रयास अब यहाज पूस्तिका हम कर रहे हैं पहला है चितर को देखो सुचो और चितर के बारे में चार बागे लिखना है तो चितर को ध्यान से देखिए इस खेल रहे है ठीक है तो यह मेले का चितर है तो लिख सकते हैं यहाँ एक मेले का चितर है यहाँ बच्चे कट पूतली का खेल देख रहे हैं और क्या है यहाँ पर कुछ गुड़े गुड़ियां भी विक्रे हो रहे हैं यहाँ खिलों ने बेचे जा रहे हैं ठीक है और क्या हो रहा है और पीछे बहुत सारे तंबू लगे हुए हैं यहाँ यहाँ कुछ तंबू लगे हैं यह होगे चारवाग के चली आगे देखिए आगे बहुत महत्वन प्रस्न है क्या है पानी कहां से मिलता है और ढूंड़ना है और यहाँ पर लिखना है जैसे पानी मिलता है सागर से ठीक है और कहां से मिलता है तो ठीक है बावडी से बावर्डी अब एक करती हो गई क्या है बावर्डी तो यहां तक ही था हमने आगे तक ले गया तो यह जो जील है इस पर मत करना यह लिख देते हम कि बावर्डी अब क्या है दुसरा जील है तो जील से जीव और किया कहां से मिलता है पानी तो देखीस ऑफ से मुलता है साथ तालाब है ना ये बन गया तालाब कहीं नदी दिख रहे हैं न और दी नदी ये रही नदी और कहां है जर्ना जर्ना हो गया गया नहीं वाकुआ जर्का ये तो जर्का हो गया जर्ना होना चीए था जर्का ये सा तो कुम्फ़ता नहीं है और देखिए हटा टाका शसो नहर नहर ये भी हो सकता है नहर से भी पाने बिलता है नहर चलिए इतने ही ढूने ने थे हमने इतने ढून लिए और भी हो सकते हैं आप ढून सकते हैं चलिए आगे देखते हैं आहा यहां तो बहुत सारे फल दिख रहे हैं और क्या बोल रहे हैं चित्र देखकर सही संख्या लिखना है कि कि पांच ठीक है अंगूर ढूनने हैं कि अंगूर कितने हैं तिनकी संख्या पता कर लेते हैं अंगूर की एक दो तीन चार पांच अंगूर दिख रहे हैं हमें ठीक है एक दो तीन चार पांच पांच अंगूर के कुछे केले कितने दिख रहे हैं एक दो तीन चार पांच साथ केले एपल यानि सेब कितने हैं एपल तो हमें एक दो ही दिख रहे हैं चेरी कितनी है एक दो तीन एक दो तीन अनानात कितने है एक दो तीन चार यह हमने फल गिल दिये आगे है सही मिलान करना है रंगों को मिलाना है तो केसे मिलाएं यह क्या है यलो यानि पीला पीले को यलो से मिलाया यह क्या है यह है ब्लू यह है रेड ये है ब्राउन यानी भुरा और ये है ग्रीन ये मिला दिया हमने आगे है चितर देखकर कहानी को क्रम में रखना है यानी पहले क्या होगा तो देखिए पहले तो इसने यहार फूल का वरक्ष बोया यानी पहले यह आएगा फिर उसने में पानी दिया अब ये क्या कर रही है तो खोदा होगा ये इसने खोदा फिर बीज डाले फिर पानी दिया और ये फूल बड़े हो गए ठीक है पहला दूसरा तिसरा चोथा क्रम आशा है वरकर से तेरा आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छा लगावत लाइक करें चैनल पर नए होदो सब्सक्राइब और शिकर करें अगले वीडियो तक जे हिंजे भारत वंदे मातरम बड़त्वानि तो हो मातर Inspीर अगले तैन कि झीडियो कि पूआ हक कि उल सकत्षा झाल झाल